जुड़ना शुरू करें आप लोग, क्लास शुरू हो गई है। हाँ, क्लास शुरू हो गई है, जुड़ जाएं आप सभी लोग, जुड़े आप सभी लोग, क्लास शुरू है। चलिए, क्लास शुरू है, जुड़ जाएं आप लोग। आप भारत के सबसे बड़े लर्निंग प्लेटफॉर्म पे अपने अध्ययन का कार्य कर रहे हैं। आपके बेस्ट एजुकेटर हैं जिनको पढ़ने के लिए कोई ना कोई सब्सक्रिप्शन प्लान आपको लेना होता है। 12 वर्षों का टीचिंग एक्सपीरियंस है। डायरेक्टर ऑफ निश्चय IAS Lucknow के रूप में आप देख सकते हैं अपनी सेवाएं दे रहे हैं। मोटिवेटर एंड राइटर के रूप में PSIR thinker specialist और 110 से अधिक छात्र चयनित हो चुके हैं। चलिए, one subscription to crack all, एक 10% और जुड़ गया है। इतने कम पे मैंने कभी ये फीस नहीं देखी, इतने कम पे मैंने ये फीस कभी नहीं देखी। आप जुड़ सकते हैं इस फीस के साथ। 49,000 में GS plus optional 1 year, सब कुछ, इससे सस्ती फीस नहीं हो सकती। फटाफट जुड़े आप सभी लोग। unacademy प्रॉमिस आपके साथ है, unacademy का महा सब्सक्रिप्शन ऑफर आपके साथ है, टेस्ट ऑफर आपके साथ है, लोन unacademy ऑफर कर ही रही है, 20 बुक्स फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल ही रहा है। कितनी सारी चीज़ें unacademy आपको दे रही है। ऑप्शनल भी 24,000 का ही है, 1 ईयर का, रेफरल कोड यूज करने के बाद ले सकते हैं आप। कॉम्बैट unacademy आपको दे रही एवरी संडे 11 AM, अब हिंदी में भी उपलब्ध है। जीत सकते हैं बहुत कुछ आप सभी लोग, बहुत कुछ जीत सकते हैं। 14 जुलाई से बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, फटाफट एडमिशन कंप्लीट करें और जुड़ जाएं। फ्री टेस्ट सीरीज है, जुड़ें। current affairs की क्लास है, current affairs की क्लास है, current affairs की क्लास है 11/7/2021, आप देख सकते हैं 11/7/2021। और यहाँ पर हम लोग पढ़ रहे हैं, हम लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं अपनी क्लास current affairs की। बाइलिंगुअल चीज़ें आपको मिल रही हैं इस क्लास में। आज का current affairs हम पढ़ेंगे। टेरेस गार्डनिंग, टेरेस गार्डनिंग आजकल बहुत फेमस है। टेरेस गार्डनिंग क्या है? उपराष्ट्रपति श्री एम वेंकैया नायडू ने श्री थुम्मेती राघोथामा रेड्डी की पुस्तक टेरेस गार्डन मीडे थोटा के अंग्रेजी अनुवाद की पहली कॉपी प्राप्त की है।
टेरेस गार्डन क्या है, ये क्या कुछ है इसके अंतर्गत? मूल रूप से तेलुगु में लिखी गई ये किताब श्री रेड्डी नारापल्लई हैदराबाद में एक उपयोगी टेरेस गार्डन विकसित करने की सफल यात्रा का वर्णन करती है। टेरेस गार्डन विकसित करने की सफल यात्रा का वर्णन करती है। उपराष्ट्रपति ने अपने टेरेस गार्डन में खेती के सदियों पुराने पारंपरिक तरीकों का उपयोग करने के लिए श्री रेड्डी की सराहना की। सदियों पुराने पारंपरिक तरीकों का उपयोग करने के लिए रेड्डी की सराहना की। पिछले 7 वर्षों में श्री रेड्डी ने 1230 वर्ग फुट के एक छोटे से क्षेत्र में 25 क्विंटल सब्जियां काटने में सक्षम थे। 25 क्विंटल सब्जियां काटने में सक्षम थे और यह सब केवल मिट्टी और पशु खाद का उपयोग करके इन्होंने किया था। उनके टेरेस गार्डन में किसी भी तरह के केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया गया था। बहुत खूब। इस उल्लेखनीय उपलब्धि को देखते हुए श्री वेंकैया नायडू ने कहा, छत पर बागवानी एक अद्भुत विचार है क्योंकि यह हमें किफायती पौष्टिक भोजन प्रदान कर सकता है। यह हमें किफायती पौष्टिक भोजन प्रदान कर सकता है, टेरेस गार्डन होने से न केवल केमिकल मुक्त फलों और सब्जियों की ताजी उपज मिलती है, बल्कि आसपास की हवा में ऑक्सीजन का स्तर भी बढ़ जाता है। तो बहुत बड़ी मात्रा में ये विदेशों में तो अब प्रचलन में है, धीरे धीरे भारत में भी शहरी क्षेत्रों में इसका प्रचलन बढ़ना शुरू हो रहा है। धीरे धीरे भारत में भी शहरी क्षेत्रों में इसका जो प्रचलन है वो बढ़ना शुरू हो रहा है, बढ़ना शुरू हो रहा है। काशी अन्नपूर्णा मंदिर, काशी अन्नपूर्णा मंदिर अगर हम बात करें तो देखते हैं क्या इनके बारे में नई बात है, क्यों current affairs में ये इतना महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने काशी अन्नपूर्णा मंदिर के महंत श्री रामेश्वरपुरी जी के निधन पर गहरा दुख व्यक्त किया। देखते हैं, अन्नपूर्णा देवी मंदिर पवित्र शहर वाराणसी में सबसे प्रसिद्ध हिंदू मंदिरों में से एक है। यह मंदिर पोषण के लिए हिंदू देवी अन्नपूर्णा को समर्पित है और देवी पार्वती का एक रूप है। देवी पार्वती का एक रूप है।
देवी पार्वती का एक रूप है। वर्तमान अन्नपूर्णा मंदिर का निर्माण 18वीं शताब्दी में मराठा पेशवा बाजीराव प्रथम ने कराया था। ये महत्वपूर्ण बात है कि ये जो अन्नपूर्णा मंदिर है इसका निर्माण 18वीं शताब्दी में मराठा पेशवा बाजीराव प्रथम ने कराया था। मंदिर का निर्माण नागर वास्तुकला में किया गया है, ये भी महत्वपूर्ण बात है। इस मंदिर का निर्माण नागर वास्तुकला में किया गया है, नागर वास्तुकला में, नागर वास्तुकला में। ठीक है, दो चीज, दो फैक्ट थे, आपने ले लिया वो फैक्ट। पीके वारियर, पीके वारियर, देखिए इनके बारे में। आयुर्वेद चिकित्सा के प्रमुख और वैद्य रत्न पीएस वेरियर के आर वैद्यशाला के प्रबंध ट्रस्टी पनायम मली कृष्णा कुट्टी वारियार का मल्लपुरम के कोट्टक्कल में उनके मुख्यालय में निधन हो गया। पीके वारियर ये आयुर्वेद चिकित्सा के प्रमुख वैद्य रत्नम पीएस वेरियर के आर वैद्यशाला के प्रमुख ट्रस्टी थे और इनका मल्लपुरम के इनके कार्यालय में इनका निधन हो गया। अंतर्राष्ट्रीय ख्याति के चिकित्सक पिछले महीने ये 100 साल के हो गए थे और एक कोरोना वायरस संक्रमण के बाद ठीक हो रहे थे। कोरोना वायरस संक्रमण के बाद ये ठीक हो रहे थे। उन्होंने आयुर्वेद के पुनर्जागरण के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, इसलिए इन्हें महत्वपूर्ण रूप से जाना जाता है। साथ ही साथ इनका जो योगदान है, खुद भी स्वयं भी 100 वर्ष के थे आयुर्वेद, इसीलिए जाना जाता है। वारियर के नेतृत्व में वैद्यशाला आयुर्वेदिक चिकित्सा के एक प्रमुख केंद्र के रूप में विकसित हुआ, जिसमें पारंपरिक चिकित्सा को आधुनिक शास्त्रीय चिकित्सा में परिवर्तित कर दिया गया। पारंपरिक चिकित्सा को आधुनिक शास्त्रीय चिकित्सा में परिवर्तित कर दिया गया। और जानते हैं इनके बारे में, वारियार केरल शास्त्र साहित्य परिषद, जो कि एक जन विज्ञान आंदोलन, राज्य पुस्तकालय परिषद और मंदिर संरक्षण समिति में भी सक्रिय रहे हैं। उन्हें पद्मश्री और पद्म भूषण भी प्राप्त हैं। पद्मश्री और पद्म भूषण भी इन्हें प्राप्त रहा है। चलिए खादी के संबंध में देखें। खादी के संबंध में current affairs में नई चीज लगातार जुड़ती जा रही है। खादी और ग्रामोद्योग आयोग, जिसको KIC, हाल ही में 3 देशों में, भूटान में, UAE में और मैक्सिको में ट्रेडमार्क पंजीकरण हासिल किया है, जो विश्व स्तर पर खादी ब्रांड की पहचान की रक्षा करने में एक बड़ा कदम है।
एक बड़ा कदम है। ये महत्वपूर्ण बात है, अच्छी बात है, देश के लिए भी अच्छी बात है, खादी के लिए भी अच्छी बात है। भूटान में, यूएई में और मैक्सिको में, याद रखिएगा, भूटान, यूएई और मैक्सिको, तीन देश याद रखिएगा जहां पर ट्रेडमार्क मिला है। अब तक KVIC के पास 6 देशों में जर्मनी, यूके, ऑस्ट्रेलिया, रूस, चीन और यूरोपीय संघ में भी खादी शब्द के लिए ट्रेडमार्क पंजीकरण थे, जहां कुछ वर्गों में ट्रेडमार्क पंजीकरण दिए भी गए थे। तो लगातार खादी को विदेशों में इस तरीके से पंजीकरण मिलना एक अच्छी बात है। हालांकि हाल ही में भूटान, संयुक्त अरब अमीरात और मैक्सिको में ट्रेडमार्क पंजीकरण के साथ ऐसे देशों की संख्या अब 9 हो गई है। अगर हाल ही में पूछा जाए तो ये 3 देश, पहले 6 देश, अब संख्या कितनी हो गई है? अब संख्या कुल 9 है, कुल 9 की संख्या है, 9 की संख्या है। विकास, चलिए ये हटा दीजिए। मैक्सिको, जर्मनी जैसे देशों में कुछ निजी स्थानीय संस्थाओं द्वारा अपने अपने देशों में खादी ब्रांड के लिए भी ट्रेडमार्क की मांग की गई है। ऐसा नहीं है हम ही मांग कर रहे हैं, खुद उनकी खुद की निजी संस्थानों ने भी इसके ट्रेडमार्क के लिए मांग की है। इन देशों में KVIC ने खादी कपड़े, खादी के रेडीमेड कपड़ों और ग्रामीण उद्योगों के उत्पादों जैसे खादी साबुन, खादी सौंदर्य प्रसाधन, खादी अगरबत्ती से संबंधित विभिन्न वर्गों में भी पंजीकरण प्राप्त किया है। तो लगातार खादी बढ़ रहा है, तेजी से खादी बढ़ रहा है। इन देशों के अलावा KVIC के ट्रेडमार्क आवेदन दुनिया भर के 40 देशों में लंबित हैं, जिनमें USA, Qatar, Sri Lanka, Japan, Italy, Australia, New Zealand, Singapore, Brazil आदि देश शामिल हैं, आदि देश शामिल हैं। राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस, अगला जो टॉपिक है राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस क्या है? राष्ट्रीय मत्स्य किसान विकास बोर्ड NFDB ने वस्तुतः राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस मनाया।
विकास बोर्ड ने वर्चुअली, इसको वस्तुतः नहीं कहेंगे, इसको ऑनलाइन कह सकते हैं, वर्चुअली ऑनलाइन या डिजिटल रूप में राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया। राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस, क्या कुछ खास था इस पे? देश भर में सभी मछुआरों, मछली किसानों और संबंधित हितधारकों के साथ एकजुटता प्रदर्शित करने के लिए हर साल राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस मनाया जाता है। प्रयास किया जाता है कि जो भारत का जो मत्स्य क्षेत्र है वो बढ़े और इसमें अवेयरनेस आए, जागरूकता आए, विभिन्न प्रकार के ऋण प्रोग्राम, विभिन्न प्रकार के निर्यात व्यवस्था, ये सब इसमें देखने को मिलती हैं। यह वार्षिक आयोजन देश में पहली बार उड़ीसा के अंगुल में 10 जुलाई 1957 को प्रमुख कार्पों के सफल प्रेरित प्रजनन को प्राप्त करने में उनके योगदान के लिए प्रोफेसर डॉक्टर हीरालाल चौधरी और उनके सहयोगी डॉक्टर अली कुन्ही की स्मृति में मनाया जाता है। ये भी ठीक बात है, ये भी ध्यान देने लायक बात है आपके लिए। वर्षों से प्रेरित प्रजनन के इस अग्रणी कार्य ने जलीय कृषि के क्षेत्र में विकास को पारंपरिक से गहन जलीय कृषि प्रथाओं में बदल दिया और आधुनिक जलीय कृषि उद्योग की सफलता की ओर अग्रसर हुआ। भारत में नीली क्रांति के नाम से भी जाना जाता है मत्स्य उद्योग को। इस दिन को एनएफडी स्थापना दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। फजली आम, आम का सीजन चल रहा है, आप देख सकते हैं। फजली आम क्या है? पश्चिम बंगाल के मालदा जिले से प्राप्त जियोग्राफिकल आइडेंटिफिकेशन जीआई प्रमाणित फजली नाम के आम की किस्म की एक खेप बहरीन निर्यात की गई है। बहरीन। फजली आम कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल के मालदा जिले में। पश्चिम बंगाल के मालदा जिले में होता है फजली आम। क्या है महत्वपूर्ण फजली आम? अब ये तो फजली आम ना हो, फोटो दूसरी है, ध्यान रखना। ये तो देसी सिंदूर वाला आम है। बहरीन को भेजी गई इस खेप का सौदा एपिडा द्वारा कतर के दोहा में आम से संबंधित प्रचार कार्यक्रम आयोजित करने के लिए कुछ दिनों बाद हुआ। इस प्रचार कार्यक्रम में पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश के जीआई प्रमाणित किस्म सहित 9 किस्मों के आम आयातक फैमिली फूड सेंटर के स्टोर में प्रदर्शित किए गए थे।
जिन 9 किस्मों का निर्यात किया गया है उनमें जीआई प्रमाणित खिरसापति, ये भी मालदा का है, लखन भोग ये भी मालदा का है, फजली ये भी मालदा का है, दशहरी ये मलिहाबाद उत्तर प्रदेश लखनऊ का है, मलिहाबाद उत्तर प्रदेश लखनऊ का है, आम्रपाली चौसा ये मालदा पश्चिम बंगाल का है, लंगड़ा आम नदिया पश्चिम बंगाल शामिल है। क्या बात है, आमों के संबंध में मलिहाबाद तो जानते थे हम लोग, लेकिन पश्चिम बंगाल आमों के संबंध में इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ये बात आज आपके समझ में आ गई होगी कि खिरसापति ये भी जीआई प्रमाणित है और फजली भी जीआई प्रमाणित है। सब कुछ यहाँ पे जीआई प्रमाणित है। इन 9 किस्मों का निर्यात किया जा रहा है। एविसोनिया मरीना, देखिए ये सब पूछा जाता है एग्रीकल्चर में और इन्वायरमेंट इकोलॉजी में, इन्वायरमेंट इकोलॉजी में सब पूछा जाता है। एविसेनिया मरीना क्या है, फोटो देख ही रहे होंगे आप लोग। DBT institute of sciences Bhubaneswar के वैज्ञानिकों ने पहली बार अत्यधिक नमक सहिष्णु और नमक स्रावित ट्रू मैंग्रोव प्रजाति एविसोनिया मरीना के संदर्भ में ग्रेड के पूरे जीनोम अनुक्रम की जानकारी दी। मतलब ये समुद्र के किनारे विकसित होता है और लवण रोधी भी है, लवण सहरोधी भी है। क्या है देखते हैं इसके बारे में। एविसोनिया मरीना भारत के सभी मैंग्रोव संरचनाओं में पाने जाने वाली सबसे प्रमुख मैंग्रोव वनस्पतियों में से एक है। क्या होता है मैंग्रोव वनस्पति? ऐसी वनस्पति जो नदियों के मुहाने पर खारे पानी के डेल्टाओं में पाए जाते हैं उसे मैंग्रोव वनस्पति कहते हैं। और भारत में कच्छ की बात करें या पूरब में बंगाल के से लेकर नीचे लगभग लगभग जो गोदावरी कृष्णा तक का डेल्टा है वहाँ मैंग्रोव वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, मैंग्रोव वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। यह एक नमक स्रावित और असाधारण रूप से नमक सहिष्णु मैंग्रोव प्रजाति है जो 75% समुद्री जल से भी बेहतर रूप से बढ़ती है और 250% समुद्री जल को सहन करती है। मतलब ये लवणीय जल को पूरी तरीके से अपने को लवणीय जल में विकसित करने में सक्षम है, करने में सक्षम है। यह दुर्लभ पौधों की प्रजातियों में से है जो जड़ों में नमक के प्रवेश को बाहर करने की असाधारण क्षमता के अलावा नमक ग्रंथियों के माध्यम से 40% नमक का उत्सर्जन भी करती है। 40% नमक का उत्सर्जन भी करती है, उत्सर्जन भी करती है। अध्ययन में उत्पन्न जीनोमिक संसाधन शोधकर्ताओं के लिए तटीय क्षेत्र की महत्वपूर्ण फसल प्रजातियों की सूखी और लवणता सहिष्णु किस्मों के विकास के लिए पहचाने गए जीन की क्षमता का अध्ययन करने का मार्ग प्रशस्त करेंगे, मार्ग प्रशस्त करेंगे। Critical race theory CRT, critical race theory CRT के नाम से जाना जाता है। CRT के नाम से क्या है? अमेरिका में रिपब्लिकन क्रिटिकल रेस थ्योरी के खिलाफ लोग विरोध कर रहे हैं। जो रिपब्लिकन हैं ये क्रिटिकल रेस थ्योरी के खिलाफ विरोध कर रहे हैं, क्योंकि डेमोक्रेट अमेरिका में सत्ता में है। सत्ता में कौन है? डेमोक्रेट। इसलिए जो रिपब्लिकन लोग हैं ये क्रिटिकल रेस थ्योरी का विरोध कर रहे हैं। और पार्टी द्वारा नियंत्रित विधायिकाएं पब्लिक स्कूलों में नस्ल को कैसे बढ़ाया जा सकता है, इस पर प्रतिबंध लगाने वाले कानून पारित कर रही है, पारित कर रही है। क्या है जानते हैं कि क्रिटिकल रेस थ्योरी कानूनी छात्रवृत्ति का एक निकाय है और संयुक्त राज्य में नागरिक अधिकार विद्वानों और कार्यकर्ताओं का एक अकादमिक आंदोलन है। कानूनी छात्रवृत्ति का एक निकाय है, संयुक्त राज्य में नागरिक अधिकार विद्वानों और कार्यकर्ताओं का एक अकादमिक आंदोलन है। यह अमेरिकी कानून की सूक्ष्म रूप से जांच करने का प्रयास करता है, क्योंकि अमेरिका में नस्ल के मुद्दों पर ध्यान देता है और नस्ली न्याय के लिए मुख्य धारा के अमेरिकी उदार दृष्टिकोण को चुनौती देता है। ये नस्ली विभेद को रोकने का प्रयास करता है। मुख्य रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका में नस्ल और नस्लवाद से संबंधित सामाजिक, सांस्कृतिक, कानूनी मुद्दों की जांच भी करता है क्रिटिकल रेस थ्योरी। चूंकि डेमोक्रेट में आप ओबामा को देख सकते हैं जो कि अफ्रीकी मूल के रहे हैं पूर्व राष्ट्रपति, इसलिए डेमोक्रेट तो इसके पक्ष में है, रिपब्लिकन विरोध में है, क्योंकि रिपब्लिकन कंजर्वेटिव है और डेमोक्रेट लिबरल है, ऐसा मान सकते हैं।
इसकी उत्पत्ति 1970 के दशक के मध्य कई अमेरिकी कानूनी विद्वानों के लेखन से हुई थी। यह 1980 के दशक तक एक आंदोलन के रूप में उभरा, जिनमें नस्ल पर अधिक ध्यान देते हुए महत्वपूर्ण कानूनी अध्ययन के सिद्धांतों को नए सिरे से अपनाया गया था। क्या है विशेषताएं इसकी? सीआरटी के मूल सिद्धांतों में यह शामिल है कि नस्लवाद और असमान नस्ली परिणाम व्यक्तियों की ओर से स्पष्ट और जानबूझकर पूर्वाग्रहों के बजाय जटिल, बदलते और अक्सर सूक्ष्म सामाजिक और संस्थागत गतिशीलता के परिणाम हैं। संस्थागत गतिशीलता के परिणाम हैं। सीआरटी विद्वान नस्ल और श्वेत वर्चस्व को सामाजिक निर्माण के लिए अलग अलग रूप में भी देखते हैं, जो बड़े पैमाने पर हाशिया के समुदायों के खिलाफ गोरे लोगों के हितों को बनाए रखने का काम करता है। यहाँ पर जो गोरे लोगों की सुपरमेसी है अमेरिका में, उसको चुनौती देने का प्रयास करता है, उसको चुनौती देने का प्रयास करता है। मलेरिया मुक्त देश, मलेरिया मुक्त देश 1900 से अब तक 127 देशों ने मलेरिया उन्मूलन दर्ज किया गया है। 2021 में दो देशों एल सल्वाडोर को 25 फरवरी और चीन को 29 जून को WHO ने मलेरिया मुक्त घोषित कर दिया है। ये ध्यान रखिएगा, प्रश्न यूपीएससी में पोलियो मुक्त से आया है, मलेरिया मुक्त से भी आ सकता है। चीन ने कुछ विशेष रणनीतियों का पालन किया, अर्थात 1-3-7 प्रणाली और मजबूत निगरानी। एक दिन के भीतर मलेरिया निदान मामलों की जांच के लिए 3 दिन और सार्वजनिक स्वास्थ्य प्रतिक्रियाओं के लिए 7 दिन। मतलब एक दिन के लिए मलेरिया निदान 3 दिन और सार्वजनिक स्वास्थ्य 7 दिन। 1-3-7 प्रणाली के अंतर्गत इसने मलेरिया मुक्त हो पाया है चीन। दवा प्रतिरोध के लिए आणविक मलेरिया निगरानी और स्वदेशी तथा आयातित मामलों के बीच अंतर करने के लिए जीनोम आधारित दृष्टिकोण को अपनाया गया था। दवा के साथ साथ जीनोम आधारित दृष्टिकोण को भी अपनाया गया था। देश में अवांछित मलेरिया के प्रवेश को रोकने के लिए पड़ोसी देशों के सभी सीमाओं को पूरी तरीके से जांच की गई थी। मलेरिया के लोग चीन में जाएं या बाहरी लोगों को चीन में प्रवेश करते समय मलेरिया की जांच अवश्य की जाती थी। विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO के द्वारा मलेरिया रिपोर्ट 2022 के अनुसार 2019 में 87 मलेरिया स्थानिक देशों में मलेरिया की अनुमानित 229 मिलियन मामले, जिसमें 4,09,000 मौतें दर्ज की गई थी, जिनमें कुल मलेरिया बोझ 94% की एक बड़ी संख्या अफ्रीका में थी। 2019 में कुल वैश्विक मलेरिया मामलों का 2% हिस्सा भारत में था। 2019 में दुनिया में जितने भी मलेरिया मामले आए थे 2% हिस्सा उसमें भारत का भी था। भारत कैसे पीछे रह सकता है? भारत तो पीछे नहीं रह सकता, बिल्कुल भी पीछे नहीं रह सकता भारत। चलिए चलिए फ्लोरा ऑफ सिक्किम देख लें। फ्लोरा ऑफ सिक्किम फ्लावर से जुड़ी चीजें हैं। फ्लोरा ऑफ सिक्किम, भारत 1% से कम भूभाग वाला सबसे छोटा राज्य सिक्किम। देश में पाए जाने वाले सभी फूलों के पौधों का 27% के लिए घर है। देश में जितने भी फूल पाए जाते हैं उनका 27% जो फूलों की वैरायटी है वो अकेले सिक्किम में है। ऐसा भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण द्वारा हाल ही में प्रकाशित एक प्रकाशन से पता लगता है। इस सप्ताह की शुरुआत में जारी flora of Sikkim a pictorial guide छोटे हिमालयी राज्य में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले 4992 फूलों के पौधों की एक सूची है। फूलों के पौधों की एक सूची है। देश में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले फूलों के पौधों की कुल संख्या लगभग 18,004 प्रजातियां हैं और 4192 प्रजातियों के साथ सिक्किम में 7096 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैले फूल के पौधों की विविधता अत्यधिक अनोखी है। राज्य जो कंचनजंगा जीवमंडल परिदृश्य का एक हिस्सा है, विभिन्न ऊंचाई वाले पारिस्थितिकी तंत्र हैं जो जड़ी बूटियों और पेड़ों के बढ़ने और पनपने का अवसर भी प्रदान करता है। सिक्किम में है कंचनजंगा, वहां पर भी फूलों की बहुत सारी वैरायटी पाई जाती है। इस प्रकाशन में जंगली आर्किड की 532 प्रजातियां जो भारत में पाई जाने वाली सभी आर्किड प्रजातियों का 40% से अधिक है।
रेडोडेंड की 36 प्रजातियां, ओक की 20 प्रजातियां और अन्य प्रजातियों के बीच उच्च मूल्य वाले औषधि पौधों की 30 से अधिक प्रजातियों की भी सूची शामिल थी। सिक्किम वन वृक्ष भूमि नियम 2017, एमिटी एंड रेवेशंस नियम 2017। इस अधिसूचना में कहा गया है कि राज्य सरकार किसी भी व्यक्ति को उसकी निजी भूमि या किसी सार्वजनिक भूमि पर खड़े पेड़ों के साथ मिट या मितनी संबंध के साथ जुड़ने की अनुमति देता है। मिट या मितनी संबंध के साथ जुड़ने की अनुमति देता है। अधिसूचना ने लोगों को एक पेड़ को अपनाने के लिए प्रोत्साहित किया है, अर्थात वो बच्चे के जैसे पेड़ को गोद ले सकता है, जैसे कि वह उस पेड़ उस व्यक्ति का अपना बच्चा हो। मितनी संबंध जोड़ सकता है, पेड़ को गोद ले सकता है जैसे कि पेड़ उसका बच्चा हो। वो पेड़ उसकी निजी भूमि का भी हो सकता है या सार्वजनिक भूमि का भी हो सकता है। उस स्थिति में पेड़ को गोद लिया हुआ पेड़ कहा जाएगा, पेड़ को गोद लिया हुआ पेड़ कहा जाएगा। तो आज की क्लास में कुछ इतनी ही बातें आपके लिए थी। daily current affairs प्रयास होता है कि आप तक पहुंचे, जो भी चीज़ें देश दुनिया में हो रही हैं आप तक जाएं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।